हेलो दोस्तो वेलकम टू धमा का स्टॉक चानल अभी ये लाइब मार्केट चल रहा है असो गलेरन अभी चल रहा है अभी लाइब मार्केट में मैं ये वीडियो बना लग इसलिए कि असक लिलान ने आज एक बरा ब्रेक आउट तोर दिया है मतलब असक लिलान का बहुत एक स्ट्रॉंग सपोर्ट था 138 जो 138 और तोर दिया है अभी थोड़ा सा इसका टेक्निक न अलाने से समलोग कर लेते हैं अब देखिए आपके सामने जो चार्ड है इसमें असक लिलान्ट अल्रेडी ये 200 दिन का मूविंग अवरेज है ये छोड़ दीचा बहुत नीचे इसके उपर तो है ये जो 100 दिन का मूविंग अवरेज है इसके भी उपर है और आज मतलब तिन दिन दो दिन पहले ये अपका 50 डे का मूविंग अवरेज है उसके भी उसको भी तोड़ दी है और आज ये देखिए मैंने एक यह पर देख रहे है एक स्ट्रॉंग सापोर्ट लाइन मैंने ड् अब हम लोग थोरा सा इसका विकली चार्ट देख लेते हैं मैंने एक ड्रॉव किया है एक तो बहुत बार एक जो स्ट्रॉंग इसका जो रेसिस्टेंस था और तोड़ दिया है दूसरा बात है कि देखिए एक बार यह एक फ्लाक टाइप का बना रहा है यह यह आपर देख अब देखेंगे तो एक फ्लाक टाइप का बना रहा है अगर आप लोगों में किसी को चार्ट का प्राटन के वारे में पता है तो फ्लाक का जो प्राटन होता है यह से अगर तोड़ देता है और उपर जाता है तो उपर ही जाने वाला होता है तो फ्लाक प्राटन भी विकल आभी थोड़ा सा देख लेते हैं इसका one month का क्या सिनारियो में one month में भी देखिए एक बड़ा सा flag बना हुआ है फ्लाग टाइप का एक बना हुआ है ये तोर दिया है इसका जो strong resistance था उभी तोर दिया है one month के chart में भी ये आपका 60 को ऊपर है और अभी जो प्राइस में ट्रेट कर रहा है चाहिए वो वन मन्थ हो वन डे हो और वन विक अब किसी भी चार्ट में देखके तो यह 100 डेस 200 डेस 50 डेस तीनों मुविंग अवरेज के उपड़ है मतलब यह एक स्टॉंग अभी एक सिगनल आया है यह बाई करने के लिए अभी यह 142 चल रहा है मुझे लगता इस लेबल पर अगर बाई करेंगे तो 150-10 रुपए का दोती दिन में मिनिमम देगा ज्यादा अभी आप लोग टार्गेट मत रखिया इसका क्यूंकि और अस्ट् सपोर्ट बन चुका है यह से मुझे लग रहा है कि उपर तक जाएगा 10 रुपए मिनिमम भागेगा अगर 10 रुपए भी तो आगे कितना जाएगा आगे हम बता पाएंगे लेकिन कोई भी इतना ज्यादा टार्गेट लेके मत चलिए तुरांत आप बाई कर सकते है दो-तिन अगरा 10 रुपए का पॉपिन मिल जाएगे